नमस्कर दोस्तो स्वागत आप सभी का एक बार फिर से फानेंशल एड़ा यूडूब चानल में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आप tradingview.done.co में चार्ट को एनलाईज कर रहे हो तो साथ के साथ आप cover order कैसे लगा सकते हो अगर आप मान लीजिए कोई analysis कर रहे हो intraday के लिए और आपका analysis कह रहा है कि आपको intraday की पुज़ाना यानि cover order लगाना बहुत ही important है क्योंकि अगर by chance वो intraday की जो हमने trading लिया है जो trade लिया है अगर वो हमारे analysis के according ना जाए तो वहाँ पर हमें exit करना चाहिए because अगर market एकदम से fall हो जाएगी तो हमें बहुत जादा loss हो सकता है तो ऐसे case में stop loss order लगाना बहुत ही important है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे stop loss order लगाएंगे tradingview.done.com में तो यहाँ पर आप देख रहे हो यह order panel यहाँ पर मैं आऊँगा order panel पर click करूँगा और अभी मैं यहाँ पर जो buy करने जा रहा हूँ वो करने जा रहा हूँ ITC का share और यहाँ पर ITC का share जो है वो चल रहा है 302.05 यहाँ पर मैंने एक share buy कर लिया और यहाँ पर मैं order डाल रहा हूँ stop loss का साथ में कि अगर यह share 300 का आ जाता है तो यह automatic exit हो जाए जिससे मेरे को अगर loss हुआ तो सिर्फ 2 रुपे पर share होगा अगर बाई चंद में stop loss नहीं लगाता हूँ और यह 302 रुपे का share एकदम से गिर के 290 आ जाता है तो मेरे को 12 रुपे पर share का loss हो सकता है यानि अगर यह 300 रुपे आ जाएगा तो मेरा stop loss लग जाएगा product मैं intra day कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं click कर दूँगा एक share buy और order मेरा जा चुका है और order मेरा execute भी हो चुका है 301.90 बे अब यहाँ रखे मेरा एक और order यहाँ पर डल चुका है जो की है 300 रुपीस का अगर share price 300 का आ जाता है तो मैं automatic exit हो जाऊँगा मुझे personally वहाँ जाके exit करने की कोई जुरुत नहीं है तो यह मेरा benefit क्यों होगा कि market अगर गिर गे, stock अगर गिर गया तो मेरा 300 में ही exit हो जाएगा आप charts में ध्यान से देखिए यहाँ पर मैंने buy किया 301.90 पर यह आ गया sell stop loss तो बहुत important है कि मैं trading कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने order पहली से stop loss का डाला है अब देखिए अगर यह share 301.90 से उपर जाता है 303, 304, 305 मैं अपना profit book कर सकता हूँ बट अगर market गिर गई और यह एकदम से नीचे गिर गया तो मुझे कोई tension नहीं वहिया मेरा stop loss order पहली से डल चुका है 300 रुपे से तो मुझे सिर्फ 2 रुपे पर share का ही नुकसान होगा यह फायदा होता है stop loss order cover order लगाने का अगर आपकी कोई query है इस order से related comment box पे लिखिये मैं जल से जल आपकी query को solve कर दूँगा और अभी तक आपके पास dmat account नहीं है तो done app के साथ free dmat account open करें link description में है अभी चाहिए और open करें free dmat account done app के साथ आज की वीडियो कैसी लगी comment करके जरूर बताना मिलते हैं next वीडियो में नमस्कार